नमस्कार, आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ पवन उप्रेती। Satya Hindi डॉट कॉम में आज हम बात करेंगे कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में विपक्ष कहां है। ये लोग पूछते हैं कि आखिर विपक्ष यहां कहां है। लोग ऐसा क्यों पूछते हैं? लोग इस ऐसा इसलिए पूछते हैं क्योंकि हाल ही में सोनभद्र में आदिवासियों का नरसंहार हुआ और उसके बाद उन्नाव रेप पीड़िता की गाड़ी को एक ट्रक ने टक्कर मार दी, जिसमें उन्नाव रेप पीड़िता की हालत तो बहुत गंभीर है ही, उनकी चाची और मौसी की मौत हो गई है। अब लोगों का यह कहना है कि विपक्ष को इतने बड़े मुद्दों पर जोरदार आवाज सरकार के खिलाफ उठानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बीएसपी प्रमुख मायावती ने इस घटना पर सिर्फ ट्वीट किया और अखिलेश यादव भी सोनभद्र नरसंहार में जैसे चुप रहे थे, उसके बाद इस मामले में वो निकले और उन्होंने पीड़िता का हालचाल जाना। सोनभद्र के नरसंहार और उन्नाव रेप कांड के बाद उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी तो सोनभद्र मामले में काफी सक्रिय दिखी थी, लेकिन उन्नाव रेप कांड पर अभी तक वह सिर्फ ट्विटर पर ही सक्रिय दिखी हैं। सोनभद्र और उन्नाव पर भी बीएसपी और एसपी सिर्फ ट्वीट और इक्का दुक्का जगहों पर प्रदर्शन तक ही सीमित दिखाई दिए। लोकसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद कम से कम विपक्ष को निराशा से उभरते हुए जनता के संघर्षों की लड़ाई लड़नी चाहिए थी, लेकिन सोनभद्र और उन्नाव के मसले पर जिस तरह प्रदेश के मुख्य विपक्षी दल बीएसपी और एसपी का रवैया रहा, उससे तो ऐसा लगता है कि यूपी में मानो ये दल विपक्ष की भूमिका निभाने के लिए ही तैयार नहीं है। सोनभद्र कांड पर प्रियंका के तेवरों ने कांग्रेस को संजीवनी दी थी और साथ ही साथ उन्होंने ये भी दिखाया था कि विपक्ष का दायित्व क्या होता है। तब एसपी और बीएसपी के नेताओं ने भी प्रियंका के संघर्ष की सराहना की थी और अपने नेतृत्व से सवाल पूछा था कि आखिर वे कब सोनभद्र जाएंगे। अब सवाल यह है कि यूपी में लंबे समय तक सरकारें चला चुके बीएसपी और एसपी क्या सत्ता सुख भोगने के कारण आलसी हो गए हैं? क्या वे इतने बड़े मुद्दों पर भी सड़कों पर उतरकर जनता के लिए संघर्ष करने की बात भूल चुके हैं? ऐसे में जब वे किसी चुनाव में जनता के पास वोट मांगने के लिए जाएंगे तो जनता उनसे ये पूछेगी कि वे जनहित के मुद्दों पर संघर्ष के दौरान कहां थे। कुछ समय बाद यूपी में 12 सीटों के लिए विधानसभा के उपचुनाव होने हैं। ऐसे में विपक्ष को राज्य सरकार को इन मुद्दों पर बहुत मजबूती से घेरना चाहिए था। उससे सरकार को भी विपक्ष की ताकत का एहसास होता और जनता में भी विपक्ष के संघर्ष का संदेश जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और विरोध सिर्फ खाना पूर्ति तक ही सीमित रह गया। लोकतंत्र में विपक्ष की बेहद अहम भूमिका है।
अगर विपक्ष ना हो तो सरकारों के निरंकुश होने का खतरा रहता है। विपक्ष लगातार सरकार को इस बात के लिए चेताता है कि वो क्या, किस कदम पर गलत है। विपक्ष का ये दायित्व होता है कि वो जनहित के मुद्दों पर सरकार को लगातार कटघरे में खड़ा करता रहे। विपक्ष का ये भी दायित्व होता है कि वो जनता की आवाज उठाए, जनता की आवाज को बुलंद करे। लेकिन सोनभद्र और उन्नाव रेपकांड पर ऐसा होता नहीं दिखा। इक्का दुक्का प्रदर्शन, इक्का दुक्का ट्वीट, यहीं तक राजनीतिक दल, विपक्षी दल मुख्यतया बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी सीमित रह गए। लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए था। उत्तर प्रदेश में 2022 में विधानसभा के चुनाव होने हैं और तब तक विपक्ष को अपनी इन गलतियों से सबक लेकर संघर्ष करना चाहिए और जनता के सामने ये दिखाना चाहिए कि वे सत्ता सुख के कारण आलसी नहीं हुए हैं, वे अभी भी जनहित के मुद्दों पर संघर्ष कर सकते हैं, वरना जनता चुनाव में किसी को भी नकार सकती है। Satya Hindi डॉट कॉम में आज के लिए बस इतना ही। आगे भी हम तमाम ऐसे मुद्दों पर बातचीत करते रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।